अ, मैं अ, सारे अ, जनता का मैं क्या कहूँ, मैं बहुत भावुक हूँ इस अ, दृश्य से। सारे मीडिया कर्मचारियों का मैं धन्यवाद देता हूँ कि इतना।
तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी मेरे दोस्त ठीक होंगे। मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Khesari lal Yadav के फिल्म Sanghrsh 2 के कमाई के बारे में कुछ विशेष जानकारी। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को अंत तक देख के अगर चैनल से नहीं जुड़े होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की जानकारी। तो आप लोगों को बता दें मेरे भाई की भोजपुरी इंडस्ट्री में ये खबर अभी काफी ट्रेंडिंग में चल रहा है कि Sanghrsh 2 और हर हर गंगे का Box office Collection क्या रहा। तो आप लोगों को बता दें कि Box office Collection पे तो बहुत सारे लोगों ने बहुत वीडियो बना दिया है, लेकिन मैं Box office Collection के बारे में कुछ बात नहीं करूंगा। मैं डायरेक्ट आप लोगों को Sanghrsh 2 का कमाई बताऊंगा कि आप लोगों को हर हर गंगे से कंपैरिजन करके बताऊंगा। हम लोगों को किसी से क्या लेना मेरे भाई, हम लोग के स्टार अपने ही सबसे बड़े स्टार हैं, तो अपने के बारे में बात करते हैं। चलिए आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि आखिर कमाई किस माध्यम से देखा जाता है, कौन सी फिल्म किस लेवल की कमाई की। तो आप लोगों को बता दें कि देखिए पहला नंबर किसी भी फिल्म के आगे हिट लगा आने लगे, यानी कि Sanghrsh 2 हिट कर गई, ये बात जब लोग के द्वारा सुनने में आने लगे या हॉल मालिक के द्वारा है सुनने में आने लगे या जो भी मतलब मीडिया वाले हैं वो बोलने लगे कि Sanghrsh 2 हिट कर गई, तो यानी ये समझ लेना चाहिए कि फिल्म अपने लागत से ज़्यादा पैसे कमा ली, तब उस फिल्म के आगे हिट लगता है। यानी कि अगर Sanghrsh 2 को 4 करोड़ में बनाया गया है तो Sanghrsh 2 4.5 करोड़ 5 करोड़ रुपया कमा लेती है, तब उसके आगे हिट लग जाता है। ये तो रहा हिट के बाद। अब आते हैं सुपर हिट पर कि सुपर हिट फिल्म को कब कहा जाने लगता है। तो आप लोगों को बता दें कि जब कोई फिल्म अपने लागत से दुगनी पैसा कमा लेती है, यानी कि अगर किसी फिल्म में 4 करोड़ लगा है वो फिल्म 8 करोड़ कमा लेता है तो उसको सुपर हिट कहा जाता है। यानी कि फिल्म अपने लागत से दुगना कमाई कर ले तो उसको सुपर हिट कहा जाने लगता है। यहाँ तक कि आप लोगों को बता दें कि आप लोगों ने अक्सर अभी सुना होगा सभी मीडिया वाले के मुंह से, हॉल मालिक के मुंह से, प्रोड्यूसर के मुंह से कि Sanghrsh 2 सुपर हिट कर गई। तो आप लोगों को बता दें कि यानी कि Sanghrsh 2 जो है अपने लागत से दुगना तिगना पैसा कमा लिया है, जिसके वजह से Sanghrsh 2 में सुपर हिट लगने लगा है। तो यहाँ Sanghrsh 2 हम लोगों का सुपर हिट कर चुका है, यानी कि अपने लागत से दुगना कमाई कर चुका है। अब आते हैं ब्लॉकबस्टर। क्या है कि सुपर हिट के बाद आता है ब्लॉकबस्टर। तो ब्लॉकबस्टर अभी तक Sanghrsh 2 के नाम के आगे नहीं लगा है कि Sanghrsh 2 ब्लॉकबस्टर कर गया है, क्योंकि ब्लॉकबस्टर जब होता है फिल्म जब अपने लागत से 10 गुना 15 गुना कमा लेता है फिल्म, यानी कि कोई फिल्म 1 करोड़ का है वो 10 करोड़ कमा लेता है तो उसके आगे ब्लॉकबस्टर लगने लगता है। जैसे कि हमारे खेसारी भैया का फिल्म फरिश्ते था, फरिश्ते में बहुत ही कम लागत पे इस फिल्म को बनाया गया था और फिल्म लगभग 15 करोड़ के आसपास कलेक्शन किया था, तो वो फिल्म खेसारी भैया का जो था ब्लॉकबस्टर साबित हुआ था। तो यहाँ पर आप लोग को बता दें कि अभी तक Sanghrsh 2 सुपर हिट साबित हो गया है, लेकिन ब्लॉकबस्टर का अभी तक कोई खबर नहीं है। हो सके कि फिल्म अंतिम में ब्लॉकबस्टर भी साबित हो जाए, यानी कि सारे हॉल से निकलते निकलते ब्लॉकबस्टर भी हो जाए, तो ब्लॉकबस्टर भी हो सकता है। अभी फिल्म सुपर हिट हो चुका है।
तो यही था आज के लिए खास जानकारी। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छी ढंग से समझ में आ गया होगा। अगर आ गया तो बस छोटा सा काम करते जाइएगा, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद।